Hello friends, welcome back to my channel. और आज मैं आपको हेना हेयर मास्क बनाना बताऊंगी विद अ सीक्रेट इंग्रेडिएंट। उस सीक्रेट इंग्रेडिएंट से आपके बालों में हेना का कलर और अच्छा आएगा, प्लस आपके बाल और ज़्यादा सिल्की और शाइनी हो जाएंगे। तो अगर आप ये रेसिपी देखना चाहते हैं तो प्लीज़ कीप ऑन वॉचिंग। हमारे हेना पेस्ट के लिए हमें सबसे पहले चाहिए एक ग्लास पानी, दो चम्मच चाय पत्ती, सौ ग्राम हेना पाउडर। मैं पतंजलि का केश कांति हर्बल मेहंदी यूज़ कर रही हूँ। वन टेबल स्पून कॉफ़ी पाउडर, मैं दो छोटे छोटे कॉफ़ी कॉफ़ी पाउडर के पैकेट्स यूज़ कर रही हूँ। एक नींबू और मेरा सीक्रेट इंग्रेडिएंट छः से सात क्लोव्स और लौंग। सबसे पहले हम एक सॉस पैन लेंगे। उस सॉस पैन में हमारा एक ग्लास पानी दो चम्मच चाय पत्ती के साथ उबालने रखेंगे। पाँच मिनट तक इसे उबलने दें। तब तक हम हमारे ड्राई इंग्रेडिएंट को रेडी करेंगे। चाय पत्ती यूज़ करने से हेना का कलर बहुत अच्छा आता है, प्लस चाय पत्ती हमारे बालों को कंडीशनिंग के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। अभी सबसे पहले हम हमारे जितने भी ड्राई इंग्रेडिएंट्स हैं इन सबको मिक्स करेंगे एक बोल में और एक वेसल में। आप अपना पाउडर्ड हेना डालें। मैंने पहले भी Patanjali kesh kanti यूज़ किया है, ये बहुत अच्छा होता है बालों के लिए, बहुत सॉफ्ट सा फील करते हैं हमारे बालों को ये लगाने के बाद। अब हम इसमें हमारा दो दो पैकेट जो कॉफ़ी पाउडर है ये डालेंगे। कॉफ़ी पाउडर डालने से हेना का कलर बहुत अच्छा आता है, बहुत डार्क कलर आता है। तो दो पैकेट और वन टेबलस्पून हम इसमें कॉफ़ी पाउडर ऐड करेंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे एक नींबू। नींबू में विटामिन सी होता है जो कि हमारे बालों के लिए बहुत अच्छा होता है। और अगर आपके बालों में डैंड्रफ है तो आप थोड़ा और नींबू ऐड कर सकते हैं, क्योंकि नींबू डैंड्रफ को ट्रीट करने के लिए बेस्ट होता है। नींबू से बालों में शाइनिंग भी आती है, कंडीशनिंग भी होती है। अब मेरा सीक्रेट इंग्रेडिएंट क्लोव्स डालेंगे हम इसमें, लौंग। हम सबको पता है लौंग की गर्म तासीर होती है। गर्म तासीर होने की वजह से ये हमारे हेना को बहुत अच्छा रिजल्ट देता है, बहुत अच्छी कलरिंग देता है। तो अब मेरा जो चाय पत्ती का पानी है वो रेडी है। हम बस इसे छान लेंगे। अब हमारे पाउडर्ड हेना का जो मिक्सचर है उसमें धीरे धीरे थोड़ी थोड़ी अमाउंट में ये चाय पत्ती का पानी में डालेंगे और उसे मिक्स करते रहेंगे। अगर लम्स बन रहे हैं, छोटे छोटे गिठाने और ढेले बन रहे हैं तो बिल्कुल टेंशन मत लेना, क्योंकि हम इसे रात भर भिगोएंगे तो वो लम्स अपने आप मॉर्निंग तक ख़त्म हो जाती हैं। धीरे धीरे थोड़े थोड़े अमाउंट में पानी मिक्स करना है इसमें।
थोड़ा गीला भी होगा तो चलेगा क्योंकि रात भर में मेहंदी बहुत फूल जाती है। आ, हमारा हेना पेस्ट रेडी है। नाउ मॉर्निंग में इसे आप अप्लाई कर सकते हैं। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा।